ये आज बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही tempting nimbu ka khattamithaachaar, जो कि बनाने में बहुत ज़्यादा इजी भी है और इसको आप लंबे टाइम तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो आइए बना लेते हैं nimbu ka achaar. यहाँ मैंने एक किलो नींबू ले लिए हैं और नींबू ये देखिए बड़े साइज़ के जो सर्दियों में आते हैं, बिल्कुल कागजी नींबू होते हैं, पतले छिलके वाले। नींबू को मैंने अच्छी तरह से वॉश करके और उसको धूप में ड्राई कर लिया था। तो इसको बहुत ज़रूरी है कि इसको आप ड्राई कर लीजिए, बिल्कुल मॉइस्चर नहीं होना चाहिए इसमें। या तो उसको धूप में सुखा लीजिए या फिर आप इसको किसी साफ सूखे कपड़े से पोंछ लीजिए अच्छी तरह से, बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए इसमें। और अगर आपको ये वाले कागजी जो नींबू होते हैं ये नहीं मिले तो जो ऑर्डिनरी नींबू मिलते हैं उनसे भी आप ये अचार बना सकते हैं। तो आइए हम देखते हैं बाकी मसाले। अब यहाँ मैंने लिया है तीन टेबलस्पून नमक और साथ ही लेंगे तीन टेबलस्पून काला नमक। तो दोनों तरह के नमक हम तीन तीन बड़े चम्मच लेंगे। लेंगे तीन बड़े चम्मच जीरा और दो बड़े चम्मच अजवाइन और दो बड़े चम्मच हम लेंगे कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर, लाल मिर्च पाउडर लेंगे दो बड़े चम्मच। ये मैंने ली है चीनी, क्योंकि हम बना रहे हैं खट्टा मीठा अचार, तो मैंने ये आधा किलो चीनी ली है। वैसे चीनी की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से, और इसे हम यूज़ करेंगे बाद में। पहले बना लेते हैं अपना अचार। तो नींबू को हमने अच्छी तरह वॉश करके सुखा के तैयार कर लिया था। अब इसे कट कर लेते हैं। तो आप जिस शेप में चाहे कट कर सकते हैं। मैं इसको स्लाइसेस में कट करूंगी। तो देखिए इस तरह से इसको मैं गोल गोल रिंग्स की तरह कट कर लेती हूँ। और मैं हाथ से कट कर रही हूँ क्योंकि मुझे आदत है। आप चाहें तो उसको किसी चॉपिंग बोर्ड पे रख के भी इस तरह से कट कर सकते हैं, या किसी और शेप में चाहें उस तरह भी कट कर सकते हैं। इस तरह से कट करने से क्या फ़ायदा होता है कि जो आपके छिलका पतला होता है स्लाइस में, तो आपका जो nimbu ka achaar है जल्दी गलेगा और मसाला अच्छी तरह लिपट जाएगा दोनों तरफ से अपने नींबू के स्लाइस के ऊपर। तो देखिए इस तरह मैं कट कर लेती हूँ। तो सर्दियों में ये बहुत ही बढ़िया नींबू आते हैं, बड़े साइज़ के होते हैं और छिलका पतला होता है, अचार इसका बहुत बढ़िया बनता है और जल्दी बन जाता है। और जैसा कि मैं कह रही थी, जहाँ आप रहते हैं अगर वहाँ इस तरह के नींबू नहीं मिलते हैं तो आप जो नॉर्मल नींबू होते हैं उनसे भी आप अचार बना सकते हैं। और देखिए इस तरह स्लाइस में कट करेंगे तो देखने में अचार सुंदर लगेगा एक तो, और जल्दी गल भी जाएगा, क्योंकि जब हम उसको कट करेंगे देखिए छिलका जो है इसका साइड से बिल्कुल पतला सा है तो बहुत जल्दी गल जाएगा अचार हमारा। अगर हम बड़े बड़े पीसेस में काट के अचार बनाते हैं जो नॉर्मल तरीके से, तो उस अचार को गलने में बहुत देर लगती है। तो बस मैं फटाफट इनको स्लाइस में कट कर लेती हूँ इस तरह से और फिर दिखाती हूँ आपको। तो अगर आपको इस तरह से हाथ में लेके कट करने की आदत नहीं है तो आप चॉपिंग बोर्ड पे रख के भी इसको स्लाइसेस में कट कर सकते हैं, और आप चाहें तो किसी और शेप में भी कट कर सकते हैं। वैसे अगर इस तरह स्लाइस में कट करेंगे तो देखिए छिलका एकदम पतला होता है साइड से, और जो अचार है बहुत जल्दी गल जाएगा और दोनों साइड पे मसाला आराम से लग जाएगा, जैसा कि मैंने पहले भी कहा आपसे। तो ये नींबू तैयार है कट के, कुछ मैंने रोक लिए हैं, इनको हम यूज़ करेंगे बाद में।
ये हमारे नींबू तैयार हैं, यहाँ मैंने एक बोल ले लिया है, इसमें अपना मसाला बना के तैयार करेंगे। सबसे पहले मैं ऐड कर रही हूँ इसमें देखिए तीन बड़े चम्मच नमक और इसी में मैं ऐड कर दूँगी तीन बड़े चम्मच काला नमक। दोनों तरह के नमक डाल दिए हमने इसमें। इसमें ऐड करेंगे तीन बड़े चम्मच जीरा, यानी कि थ्री टेबल स्पून जीरा ऐड कर दिया। अजवाइन ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच, या आप चाहें तो तीन बड़े चम्मच भी ऐड कर सकते हैं अजवाइन। साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो बड़े चम्मच, यानी कि दो टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और ये मिर्च तीखी कम होती है, बस कलर अच्छा आएगा इससे, तो ये दो बड़े चम्मच ऐड कर देते हैं। अब इन सब मसालों को हम मिक्स कर लेते हैं। मैं इसमें गरम मसाला नहीं ऐड कर रही हूँ क्योंकि गरम मसाले वाला अचार दूसरी तरह का होता है और मैं इसमें सिर्फ लाल मिर्च पाउडर से ही इस अचार को बनाऊंगी और ये अचार बेहद टेस्टी बनता है। बस जो मसाला हमने मिक्स किया था इसे हम डाल देते हैं अपने नींबू के ऊपर सीधा और अब इसको मिक्स कर लेंगे। इसमें बिल्कुल भी एक बूंद भी ऑयल नहीं डालना है हमें। अब नींबू को और मसालों को बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है। नींबू की हर फाँक के ऊपर मसाला अच्छी तरह से लग जाना चाहिए। जहाँ से भी नींबू के ऊपर मसाला नहीं लगेगा वहीं से आपका अचार खराब होना स्टार्ट हो जाएगा। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स करें, नींबू की हर फाँक के ऊपर मसाला अच्छी तरह से लग जाए। हमने इसमें काला नमक ऐड किया है, लाल मिर्च ऐड की है। अभी तो अचार बना भी नहीं है और बहुत अच्छी खुशबू आना स्टार्ट हो गई है। मैं नींबू का एक स्लाइस दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, इस पर अच्छी तरह से कोटिंग हो गई है मसाले की। पलट के दिखा देती हूँ। देखिए इस साइड भी कोटिंग हो गई है और इसीलिए मैंने इसको इस तरह से कट किया था। अब यहाँ मैंने एकदम साफ और सूखी कांच की बॉटल ले ली है और बहुत ज़रूरी है कि बॉटल एकदम आपकी साफ हो और सूखी हो। बस हम अपने अचार को इस बॉटल में भर देते हैं। देखिए इस तरह से सारा अचार मैं इसके अंदर भर देती हूँ। तो एकदम साफ और ड्राई बॉटल में हमने अपने नींबू को भर लिया है और जो तीन नींबू हमने बचाए थे इनको मैंने इस तरह से कट कर लिया है। अब इनका जूस हम डालेंगे अपने अचार में। तीनों नींबुओं का जूस मैं अचार में डाल दूंगी इस तरह से, ताकि थोड़ा मॉइस्ट हो जाए अचार हमारा। और जो छिलके हैं इनको हम वेस्ट नहीं करेंगे, इनको हम इस तरह साइड में रख देंगे। तो तीनों नींबू थे इनको मैं इस तरह से निचोड़ के इनका रस डाल दूंगी अचार में। और जो छिलके हैं इनको भी हम साइड में रखते जाएंगे इस तरह से, इनको हम वेस्ट नहीं करेंगे और ये भी अचार के साथ गल जाएंगे और इनका भी अचार बन जाएगा। तो देखिए सारे नींबू मैं निचोड़ लेती हूँ इस तरह से तीनों और इनके छिलकों को भी इसी तरह मैं रख जाऊंगी। तो ये तीन बड़े साइज़ के नींबू थे जिनका रस मैंने डाल दिया है निचोड़ के और इनके छिलकों को भी मैंने सा, इसके साथ ही रख दिया है और इन छिलके भी गल जाएंगे और इनका भी अचार बन जाएगा। देखिए सारे छिलके मैंने सेट कर दिए हैं इसी तरह से। तो बस हमने लिड को बंद कर दिया और अब इस अचार को हम धूप में रखेंगे। इस अचार को आप रोज़ एक दो बार इस तरह से हिला लीजिए या फिर आप एक ड्राई चम्मच लेके इसको आप एक बार ढक्कन खोल के अचार को एक बार मिक्स कर लीजिए। तो ये बहुत ज़रूरी है, आपको रोज़ करना है, या तो इस तरह हिला लीजिए या फिर चम्मच से इसको एक बार मिक्स कर लीजिए।
अब इस अचार को हम कम से कम आठ दिन तक धूप में रखेंगे और ये बहुत ज़रूरी है कि अचार को आप रोज़ चेक करते रहिए, इसको दिन में एक बार शेक कर लीजिए या फिर ढक्कन खोल के एक बार ड्राई चम्मच से चला लीजिए इसको। ऐसा करेंगे तो आपका अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो आठ दिन बाद ये अचार हमारा गल जाएगा और फिर मैं इसमें चीनी ऐड करूँगी। तो आठ दिन मैं इसको धूप में रखती हूँ और फिर दिखाती हूँ आपको। आठ से दस दिन मैंने अचार को धूप में रखा था और देखिए नींबू का कलर भी थोड़ा सा ब्राउन सा हो गया है। आइए इसे खोल के चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि अचार का कलर थोड़ा डार्क हो गया है, थोड़ा ब्राउन सा हो गया है और देख के लग रहा है कि अचार हमारा गल चुका है। तो आइए अचार को निकाल के चेक करते हैं। तो आइए अब एक दो नींबू की फाँक हम निकाल के चेक कर लेते हैं। देखिए, दिखने से लग रहा है अचार बहुत ही सुंदर बना है। ये देखिए, तो आप देख सकते हैं अचार का कलर थोड़ा डार्क हो गया है और मसाला अच्छी तरह लिपटा हुआ है अचार में और बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है अचार में से। तो मैं एक फाँक को चेक भी कर लेती हूँ कि ये अचार गला है या नहीं। देखिए मैं इस तरह कट कर रही हूँ, ये देखिए आराम से टूट रहा है, अचार हमारा गल चुका है, बिल्कुल तैयार है ये खाने के लिए। अचार में कलर भी बहुत अच्छा आया है, अचार हमारा गल भी चुका है, तो बिल्कुल तीखा खट्टा चटपटा अचार नींबू का बिल्कुल तैयार है। तो नींबू के पूरे गलने के बाद मैं इसमें चीनी ऐड करूँगी। देखिए नींबू बिल्कुल गल चुका है अच्छी तरह से और इसके बाद हम चीनी ऐड करेंगे, क्योंकि अगर चीनी मैं पहले ऐड कर देती तो नींबू का छिलका थोड़ा सा अकड़ से जाता है और नींबू के छिलके को गलने में बहुत देर लगती है और गलता भी नहीं है ठीक से। तो हमने पहले इसको गला लिया है आठ से दस दिन और अब इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। अगर आप चाहते हैं खट्टा अचार खाना तब तो ये बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। तो आइए इसमें चीनी ऐड कर लेते हैं। जैसा कि मैं आपसे कह रही थी, अगर आपको खट्टा nimbu ka achaar पसंद है तो ये अचार खाने के लिए बिल्कुल तैयार है इसी तरह से। और अगर आपको खट्टा मीठा अचार खाना है तो नींबू को आठ से दस दिन बाद गलने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। और देखिए चीनी को मैंने पीस लिया है, क्योंकि कई बार साबुत चीनी ऐड करते हैं तो गलने में बहुत देर लग जाती है, तो चाहे तो ऐड कर सकते हैं, पर मैंने चीनी को पीस लिया है। और चीनी की जगह आप इसमें ऐड कर सकते हैं बूरा, या फिर हेल्दी ऑप्शन के लिए आप खांड भी ऐड कर सकते हैं, या आप चाहें तो इसमें गुड़ भी ऐड कर सकते हैं। तो आइए अब इसमें चीनी ऐड कर देते हैं। तो अब इसमें चीनी ऐड कर देते हैं। तो मैंने 500 ग्राम चीनी ली थी, उसको मैंने अच्छी तरह पीस लिया था, उसका पाउडर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो चीनी क्वांटिटी आप ज़्यादा कम अपने हिसाब से कर सकते हैं, जैसा आपको टेस्ट पसंद है उस हिसाब से ऐड कर सकते हैं। तो देखिए हमने इसमें चीनी ऐड कर दी है। तो हमने इसमें चीनी ऐड कर दी है। बस लिड को बंद कर देंगे। अब इसे हम फिर से धूप में रखेंगे कम से कम तीन से चार दिन, और फिर धूप में रखने के बाद मैं दिखाती हूँ। तो तीन से चार दिन इसे धूप में रखेंगे तो जो चीनी है ये मेल्ट हो जाएगी और अचार के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी अपने आप ही। तो इसको रखते हैं धूप में तीन से चार दिन और फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
तो अचार को मैंने तीन से चार दिन धूप में रखा था। आप देख सकते हैं कि चीनी मेल्ट हो चुकी है और चीनी ने बिल्कुल पानी छोड़ दिया है। देख सकते हैं कितना लिक्विड है अचार के अंदर, देख सकते हैं कितना लिक्विड है। और जैसे जैसे अचार पुराना होगा, ये जो लिक्विड है ये बिल्कुल जेली का रूप ले लेगा और अचार और भी टेस्टी हो जाएगा। जितना अचार ये पुराना होगा उतना ही ये टेस्टी होता जाएगा। और आइए अब इसे खोल के चेक कर लेते हैं। ये देखिए, देखने से ही लग रहा है कि अचार बिल्कुल तैयार है। तो आइए मैं थोड़ा सा अचार निकाल के दिखाती हूँ आपको। तो मैं थोड़ा सा अचार आपको निकाल के दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं कलर कितना अच्छा है अचार का। लीजिए, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही tempting हमारा nimbu ka khatta mitha achaar बन के तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कितना जूसी है। देखिए कितना जूस है इस अचार में, बहुत ही टेस्टी है। और जैसे जैसे ये nimbu ka achaar पुराना होगा, ये जो जूस है ये बिल्कुल जेली में चेंज हो जाएगा और ये अचार और भी टेस्टी हो जाएगा। और इस अचार को आप बहुत दिनों तक स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। Thank you.